हेलो बच्चों, this is Krishna Vashisht और आप मुझे सुन रहे हैं आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल जिसका नाम है टेट्स गुरु। और बच्चों यहाँ पे मैं child psychology, child development, child growth, education psychology के बारे में डिस्कस करता हूँ आप लोगों के साथ। और कोशिश ये करता हूँ कि आपको एक एक टॉपिक्स का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए। दोस्तों सीटेट की प्रिपरेशन आपकी चल रही होगी और एच टेट की प्रिपरेशन भी अगर आपकी चल रही होगी तो ये जो चैनल है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट चैनल है चाइल्ड साइकोलॉजी को लेकर के, चाइल्ड ग्रोथ को लेकर के। और मैंने हर एक वो टॉपिक कवर किया हुआ है इस प्लेटफॉर्म पे जो कि आपको, जिसकी आपको नीड होगी, ठीक है। और इन दिनों में एक नए सिरे से चाइल्ड साइकोलॉजी को कवर कर रहा हूँ, चाइल्ड ग्रोथ को कवर कर रहा हूँ। हाल फिलहाल में मैंने कुछ थ्योरीज को नए सिरे से आपको कॉन्सेप्ट उनका क्लियर कराया है। अगर आप you know latest videos देखना चाहते हो तो प्लीज़ लेटेस्ट वीडियो देखो, नोट्स बनाओ उनके। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दो यार, क्योंकि एक एक सब्सक्रिप्शन uh, मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा you know मायने रखता है। It motivates मी, ये मुझे मोटिवेट करता है। तो लास्ट जो मैंने वीडियो सेशन लिया था उसमें मैंने आपको Lawrence kohlberg moral development के बारे में दोस्तों आपको मैंने बताया था। अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उस वीडियो को पहले देखें, जहां पे मैंने रीजनिंग के बारे में और डिलेमास के बारे में मैंने आप लोग के साथ डिस्कस किया था। और वहीं पर मैंने फर्स्ट स्टेज जो कि प्री कन्वेंशनल के नाम से होती है उसके बारे में मैंने आपको बताया था, ठीक है। वैसे this is not the first time that I am just going to cover this topic. Actually I have done it before, मैंने इसको पहले भी आपको समझा चुका हूँ मैंने कई बार, लेकिन हमेशा हर बार कुछ नया लेकर के आने की हम कोशिश करते हैं आप लोगों के लिए। तो प्लीज़ do subscribe दोस्तों, ओके। तो आज इस वीडियो सेशन में हम करने वाले हैं Conventional stage. जैसे कि मैंने आपको बताया तीन मेन स्टेज होती हैं kohlberg moral development में, पहली प्री कन्वेंशनल, सेकंड कन्वेंशनल और जो थर्ड स्टेज होती है दोस्तों वो होती है पोस्ट Conventional stage. और हर मेन स्टेज के साथ दो सब स्टेजेस हैं, ठीक है। तो दो सब स्टेजेस वो मैंने आपको जो फर्स्ट टू सब स्टेज है वो मैं कवर कर चुका हूं लास्ट वीडियो में। आज मैं डिस्कस करने वाला हूं Conventional stage और इसकी जो दो सब स्टेज होंगी आज हम उनके बारे में बात करेंगे। क्वेश्चन कैसे आता है, क्वेश्चन कैसे आता है इस टॉपिक से रिलेटेड कि वो आपको एक स्टेटमेंट देगा और उस स्टेटमेंट में ये आपसे पूछा जाएगा कि भाई ये पर्टिकुलर जो उस स्टेटमेंट के अंदर जो सब्जेक्ट होगा वो कौन सी स्टेज में चल रहा है, first, second, third, fourth, fifth, sixth, ठीक है, सब सब स्टेजेस की बात कर रहा हूँ। तो इस तरीके से मेन स्टेजेस की भी पूछ सकता है वो कि कौन सी मेन स्टेज से वो बिलोंग करता है, ठीक है। जैसे उदाहरण के तौर पे अगर मैं आपको बताऊँ, जैसे मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ, जैसे यहाँ पर देखो ये एग्जाम्पल है, इस एग्जाम्पल को आप रीड करें। Wait a minute, this example that I am talking about actually, जैसे फॉर एग्जांपल क्वेश्चन ऐसे आएगा, I better not drink and drive because my friends will think less of me and I in turn will think less of myself. तो यहाँ पर जो जो पर्सन ये स्टेटमेंट बोल रहा है वो कौन सी स्टेज से बिलोंग करता है कोहलबर्ग moral development के अंदर। तो इस तरीके से क्वेश्चन आता है। ये आपका जानना, ये आपको जानना बहुत जरूरी है कि you know कैसे क्वेश्चन बनता है, किस तरीके से क्वेश्चन आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, सबसे पहले हम Conventional stage की बात कर लेते हैं कि एक्चुअली में Conventional stage होती क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं Conventional stage के बारे में आ, कि एक्चुअली में Conventional stage के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो देखते हैं। देखो सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है, throughout conventional level a child sense of morality is tied to personal and social relationship, ठीक है। मतलब इस पर्टिकुलर लेवल के अंदर जो चाइल्ड की जो बेसिकली मोरालिटी है वो पर्सनल या फिर सोशल रिलेशनशिप्स के ऊपर डिपेंड करती है। मतलब चाइल्ड, सबसे पहले तो बच्चे कौन से हैं, सबसे पहले तो पर्सन कौन से आते हैं Conventional stage. आपको याद होगा जो प्री कन्वेंशनल लेवल था वो केवल नौ साल तक था। नौ साल के बाद, मतलब नौ साल के बाद और ये लगभग लगभग उन्नीस बीस साल तक जो है ये Conventional stage आता है, Conventional stage आपकी आती है, ठीक है। ये आप ध्यान, इस चीज को ध्यान में रखें कि जो कन्वेंशनल लेवल है बेसिकली उसके अंदर एडोलेसेंस आते हैं। उसके अंदर कौन आता है? एडोलेसेंस आते हैं। Throughout the conventional level a child a child level child sense of morality is tied to personal and social relationships. हम कुछ भी काम करते हैं दोस्तों, बच्चा कुछ भी काम करता है स्टेज में, वो अपनी पर्सनल रिलेशनशिप को ध्यान में रखते हुए करता है, वो अपनी पर्सनल रिलेशनशिप को ध्यान में रखते हुए करता है, ठीक है। ये चीज आप अच्छे से समझ लो कि उसका रिलेशनशिप खराब नहीं होना चाहिए।
वो आ, उसका जो रिलेशनशिप्स है या ग्रुप्स के साथ उसका जो कनेक्शन है, जो पीयर्स के साथ जो कनेक्शन है, it should be all right, वो अच्छा होना चाहिए। ठीक है, मतलब यहाँ पर बच्चा जो है वो अच्छा दिखने की कोशिश करेगा, यू नो बीइंग नाइस, यहाँ पे ये चीज है। Children continue to accept the rules of authority figures. अब यहाँ पर, यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि इसी स्टेज के अंदर बेसिकली जो सोसाइटी के अंदर जो रूल्स हैं, बच्चे उसको फॉलो करने की कोशिश करते हैं। But this is now due to their belief that this is necessary to ensure positive relationships and social order. ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि पीयर्स ग्रुप्स के साथ या अपने फ्रेंड्स सर्कल के साथ हम अच्छा दिखने की कोशिश करते हैं और तमाम हम वो चीज़ें करने की कोशिश करते हैं जिससे कि हमारी इमेज की जो फीडबैक है वो पॉजिटिव स्प्रेड आउट हो हमारी सोसाइटी के अंदर। ठीक है, और हम तमाम वो रूल्स मानने की कोशिश करते हैं जो सोसाइटी के अंदर बनाए हुए होते हैं। हम वी नेवर क्वेश्चनिंग, हम क्वेश्चन नहीं करते हैं कि भाई वो रूल्स क्यों बनाए हुए हैं, लेकिन हम जो है अगर एक बंदा एक रूल को फॉलो कर रहा है हमारी सोसाइटी में, तो हम आंख मीच के ब्लाइंडली, हम ब्लाइंडली उस रूल को फॉलो करने की कोशिश करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर कोई भी बच्चा Conventional stage से गुजर रहा है, तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम देखें कि आ, मैं आपको एग्जांपल देने की कोशिश करता हूँ कि एक, यदि आप ड्राइव कर रहे हैं, सपोज करो आप इस स्टेज में चल रहे हैं और आप ड्राइव कर रहे हैं रोड, रोड पर, तो आपके सामने ग्रीन सिग्नल है, ठीक है, तो आपको पता है कि भाई ग्रीन सिग्नल पे हम जा सकते हैं, लेकिन अगर रेड सिग्नल है तो आप, आप देखोगे कि भाई आसपास जितनी भी गाड़ियां हैं वो रुकी हुई हैं, कोई भी गाड़ी जो है रेड सिग्नल को क्रॉस नहीं कर रही है, तो आप भी इस रूल को फॉलो करने की कोशिश करोगे। सोसाइटी के अंदर जो ये रूल्स बना दिया है, जो ये रूल फॉर्म हो चुका है, you will try to follow that, आप उसको फॉलो करने की कोशिश करोगे विदाउट एनी क्वेश्चन कि भाई ये रूल क्यों बनाया हुआ है। तो ब्लाइंडली, ब्लाइंडली यहाँ पर फेथ होता है। ठीक है, तो Conventional stage मैंने आपको बता दिया है आ, कि इसमें सबसे पहला पॉइंट आपको याद रखना है कि बीइंग ए नाइस, हम यहाँ पे अच्छा बनने की कोशिश करते हैं। सेकेंडली मैंने आपको बताया कि सोसाइटी में जो रूल्स रेगुलेशन हैं, we try to follow those rules to make the better image और ऑफ आर सेल्फ, अपनी अच्छी इमेज बनाने की हम कोशिश करते हैं। ठीक है, तो आइए अब हम दो सब स्टेजेस देख लेते हैं कि वो कौन सी सब स्टेज है। सबसे पहली सब स्टेज आपके सामने है बच्चों, Good boy nice girl orientation सबसे फर्स्ट स्टेज है ये। थर्ड स्टेज हम अगर हम फ्रॉम द फर्स्ट काउंट करें तो ये आपकी स्टेज हो गई थर्ड, क्योंकि पहली दो स्टेज तो मैं करवा चुका हूँ प्री कन्वेंशनल में, तो ये आपकी स्टेज थर्ड है। अब इसमें देख लेते हैं क्या है। देखो नाम से ही पता चल रहा है good boy and nice girl orientation. तो ये वो स्टेज है जहां पे बच्चा अच्छा बनने की कोशिश करेगा दूसरों के साथ, ठीक है, दूसरों के साथ। मैं एग्जाम्पल भी दूंगा, एग्जाम्पल से आपको अच्छे से समझ में आएगा। Children want the approval of others, ठीक है। uh, हम क्या करते हैं इस स्टेज में, हम अप्रूवल चाहते हैं कि हमारा जो सोसाइटी के साथ जो हमारा रिलेशनशिप्स है या फिर uh, जो हमारा फ्रेंड सर्कल है उसमें हमारी इमेज, हम हमारी इमेज किस पर डिपेंड करती है, आ, हमारे पीयर्स ग्रुप के अप्रूवल पर, ठीक है। And act in ways to avoid disapproval, और इस तरीके से हम एक्ट करने की कोशिश करते हैं इस स्टेज में कि हमें डिसअप्रूवल ना मिले, ठीक है। Emphasis is placed on good behaviour and people being nice to others. जो हम जोर इस पर देते हैं कि हमारा जो व्यवहार है, जो हमारा बिहेवियर है, that should be nice with others, वो दूसरों के साथ वो अच्छा होना चाहिए। अगर वो अच्छा नहीं होगा तो दूसरे जो हैं, जो अदर पीपल हैं, वो हमारे बारे में वो नेगेटिव सोचेंगे, नेगेटिव ऑब्जर्वेशन जाएगा, तो हमारी इमेज पर you know एक नेगेटिव इन्फ्लुएंस होगा, ठीक है। हमारी जो इमेज है वो इफेक्ट होगी नेगेटिवली, ठीक है, और हमें सोशल अप्रूवल नहीं मिलेगा। अब आप कहोगे सर एग्जाम्पल दो, एग्जाम्पल से थोड़ा सा ज़्यादा समझ में आएगा। तो देखो एग्जाम्पल मैं आपको एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन दूंगा। पहला, पहला जो है डू इट फॉर मी, मेरे लिए करो, ठीक है। तो अब जैसे सपोज करो कि, कि टीचर ने कहा ये चीज़, आप स्टूडेंट हो and you are in conventional stage, तो जब टीचर ये बोलेगा कि डू इट फॉर मी, तो आप, आप क्या करोगे, टीचर के साथ अच्छा रिलेशनशिप बनाने की कोशिश में आप उसके लिए वो वर्क करके दोगे, ठीक है। आप चाह आप चाहते हो कि भाई your bond, your connection, it should be on a sweet relationship with the teacher, then you will do that task. आप उस टास्क को परफॉर्म करने की कोशिश करोगे, that task is giving your your teacher. He should do it because he loves his wife. उसको वह करना चाहिए क्योंकि वो अपनी पत्नी से प्यार करता है। तो डेफिनेटली करना चाहिए यार, क्योंकि वो अगर उस, उसका एक रिलेशनशिप है उसकी पत्नी के साथ, उसकी वाइफ के साथ, अगर वो नहीं करेगा तो हो सकता है कि कल को उसके रिलेशनशिप में कुछ खटास आ जाए और उसका रिलेशनशिप बिगड़ जाए। वो अपनी पत्नी से प्यार करता है जस्ट बिकॉज उसको ये टास्क करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर भी एक रिलेशनशिप जो एक बॉन्ड होता है उसको स्ट्रोंग करने की कोशिश हो रही है। Next example, to spit out the gum to please others. अब देखो ये जो एग्जाम्पल है दोस्तों, इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। यहाँ पर ये मैंने थोड़ा सा जस्ट एक छोटे, एक छोटी सी स्टेटमेंट में लिखा हुआ है, लेकिन I am, I am gonna explain everything. Suppose करो you are in Conventional stage और आप थर्ड स्टेज में चल रहे हैं, good boy and good, good boy good girl orientation में आप चल रहे हैं। सपोज करो at one day you are in your classroom और आप जो है एक गम को च्यू कर रहे हो, ठीक है, आपके मुंह में एक गम है और सडनली एक टीचर आता है, तो आप ऑटोमेटिकली आप खड़े हो जाते हो और उस गम को आउटसाइड स्पिट करके आते हो। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपने क्या किया, what you did actually, यहाँ पर आप टीचर के साथ एक बेटर रिलेशनशिप क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको लगा कि अगर वो टीचर मेरे को ये बोलेगा कि स्टैंड अप और बाहर इसको स्पिट करके आओ, तो एक डिसअप्रूवल एक सिनेरियो आपके लिए बन जाएगा। लेकिन आपने ऐसा नहीं किया, आपने उस टीचर को कहने से पहले ही आप खड़े हुए और आपने वो जो है गम बाहर स्पिट आउट कर दी, ठीक है। क्योंकि आपको लगा कि अगर टीचर को ये दिख गया तो टीचर जो है मुझे डांटेगा, मुझे स्कोल्ड करेगा और मुझे पनिशमेंट भी दे सकता है, जिससे कि क्या होगा कि मेरे जो फ्रेंड सर्कल है उसमें मेरी इमेज ख़राब हो जाएगी और what they will think of me, वो क्या मेरे बारे में सोचेंगे, एक नेगेटिव ऑब्जर्वेशन जाएगा और टीचर के साथ भी मेरा जो व्यवहार है, जो बिहेवियर है, वो डिसअप्रूवल हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से एक सोशल you know contract या आप कह सकते हैं कि एक बेटर रिलेशनशिप क्रिएट करने के लिए आप ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो एग्जाम्पल है दोस्तों good boy and nice girl orientation का मैं आपको दे रहा हूँ, और इसी तरीके से पेपर में क्वेश्चन भी आएगा। काफ़ी time, most of the time जो है CTET के अंदर ऐसा ही क्वेश्चन आता है। और एक एग्जाम्पल मैं आपको और देता हूँ, यहाँ पर लिखा हुआ है, I better not drink and drive because my friends will think less of me and I turn in, in turn I in turn will think less of myself. तो यहाँ पर क्या है कि मैं यहाँ पर ड्रिंक नहीं कर रहा हूँ, अगर मेरे दोस्तों को पता चल गया तो वो मेरे बारे में क्या सोचेंगे, एक नेगेटिव ऑब्जर्वेशन जाएगा। तो बिल्कुल वही चीज़ है जो मैं गम का आपको बता रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चा क्या करने की कोशिश करता है, सोसाइटी में अप्रूवल मिलने, अप्रूवल की कोशिश करता है, और वो अप्रूवल वो समझता है कि अगर मैं अच्छा व्यवहार करूंगा दूसरों के साथ तो मुझे अच्छे से अप्रूव किया जाएगा सोसाइटी के अंदर और सब के साथ मेरा रिलेशनशिप अच्छा होगा, ठीक है। तो ये है good boy and nice girl orientation. I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा, और इन केस अगर कोई कंफ्यूजन आपको हो रही है तो you can text me in comment box और definitely I will give your comment, comments reply, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं फोर्थ स्टेज की तरफ।
और इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं कि एक्चुअली में इसमें होता क्या है। लो एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन, अब जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि भाई लो एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन की यहाँ पर हम करते हैं अगर हम Conventional stage में चल रहे हैं तो। यहाँ पे ब्लाइंडली एक्सेप्ट हम करते हैं सोसाइटी के रूल्स को। जैसे कि वो ग्रीन लाइट वाला एग्जांपल मैंने दिया था कि भाई रेड लाइट को जंप नहीं करना है, क्योंकि एक जस्ट एक कन्वेंशनली एक रूल सेट हो रखा है सोसाइटी में कि भाई हमें रेड लाइट जंप नहीं करनी है, अगर सारे गाड़ी रोके हुए हैं तो हमें वो जंप नहीं करनी है। गलत बात है, सोसाइटी के अंदर नेगेटिव ऑब्जर्वेशन, नेगेटिव जो है हमारी इमेज फॉर्म हो सकती है, ठीक है, हमें रूल्स ब्रेक नहीं करने हैं। तो ये लो एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन के अंदर आता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको एग्जांपल दूं कि आप किसी को कह रहे हैं, मान लो कि आप Conventional stage में चल रहे हैं और आप किसी को कह रहे हैं कि भाई मैं वॉर के अगेंस्ट हूँ, मैं वॉर के अगेंस्ट हूँ और मैं पब्लिकली प्रोटेस्ट नहीं कर सकता कॉलेज के अंदर, ठीक है। अगर मुझे एडमिनिस्ट्रेशन अलाउ करता है तो मैं पब्लिकली प्रोटेस्ट में पार्टिसिपेट करूंगा, वहाँ उसका हिस्सा बनूंगा। लेकिन अगर एडमिनिस्ट्रेशन ने कह दिया कि भाई this is illegal, this is not allowed, we are not going to you know protest publicly, तो मैं नहीं करने वाला। तो यहाँ पर हो क्या रहा है कि वो एक रूल्स के हिसाब से चल रहा है कि भाई एडमिनिस्ट्रेशन ने एक रूल रेगुलेशन बना रखा है कॉलेज कैंपस के अंदर, हमें पब्लिकली प्रोटेस्ट नहीं करना है तो नहीं करना है, हम उसका पार्ट भी नहीं बनेंगे। लेकिन अगर एडमिनिस्ट्रेशन ने हमें अलाउ कर दिया तब मैं पब्लिकली प्रोटेस्ट करना चाहूंगा। तो यहाँ पर लो एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन के अंदर वो बच्चा चल रहा है। तो यहाँ पर रूल्स ब्रेक करने वाली बात आ गई है दोस्तों, ठीक है। तो रूल्स हम यहाँ पर ब्रेक नहीं करना चाहते, ठीक है। तो ये चीजें आप समझो अच्छे से। जैसे डू योर ड्यूटी, किसी ने बोल दिया कि भाई आप अपनी ड्यूटी करो, क्योंकि माइंड योर बिजनेस जैसा हम बोल देते हैं कि आप अपनी ड्यूटी करें, ठीक है। तो ये चीज भी लॉ एंड ऑर्डर है के अंदर आती है। जैसे किसी ने कहा कि saving a human life is more important than protecting a property. किसी प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने से ज्यादा अच्छा है किसी ह्यूमन लाइफ को सेव किया जाए, ठीक है। तो ये अपने आप में ही एक पॉजिटिव बात है, तो उसी पॉजिटिव बात को यहाँ पर माना जाता है by the adolescence. To wear appropriate shoes at the gym floor. अब जैसे ये फुल एग्जाम्पल नहीं है, इस एग्जाम्पल को मैं एक्सप्लेन करूंगा जो थर्ड में लिखा हुआ है, to wear appropriate shoes at the gym floor. जैसे मान लो एक जिम है और उसके जिम में एक साइन बोर्ड पर लिखा हुआ है कि जिम के अंदर अप्रोप्रिएट शूज पहनकर ही आप जिम के अंदर एंटर करें। तो एक बच्चा जो जिम के अंदर जो है वो जिम करना चाहता है, तो वो जब उस साइन बोर्ड को पढ़ता है तो नेक्स्ट टाइम वो जिम के शूज पहनकर उस जिम के अंदर एंटर करता है। तो अब देखो यहाँ पर एक रूल जिम वाले ने बना दिया साइन बोर्ड पर लिखकर कि जिम के अंदर अप्रोप्रिएट शूज पहनकर अंदर आए, लेकिन ब्लाइंडली उस बच्चे ने कोई क्वेश्चन नहीं किया और ब्लाइंडली नेक्स्ट टाइम वो जिम के शूज पहनकर ही अंदर गया। ठीक है, तो एक रूल को वो फॉलो करने की कोशिश कर रहा है, एक रूल को फॉलो करने की कोशिश हो रही है यहाँ पे blindly, and he never question, वो क्वेश्चन ही नहीं कर रहा है कि भाई ऐसा क्या रूल है, ऐसा क्यों रूल बना दिया, ठीक है, हम क्या दूसरे शूज पहन करके नहीं आ सकते क्या, but in spite of that वो उस रूल को फॉलो करने की कोशिश कर रहा है जो कि जिम वाले ने बनाया हुआ है अपने जिम के अंदर। ठीक है, तो ये भी एक लो एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन की बात हुई। ओके, तो दोस्तों ये था कन्वेंशनल लेवल जिसके अंदर दो सब स्टेजेस आज हमने पढ़ी हैं। पहली सब स्टेज है good boy and good girl orientation और सेकंड जो सब स्टेज है हमारी वो है law and order orientation. I hope कि आपको ये समझ में आया होगा और मैंने बहुत कोशिश की है आपको समझाने की, और मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि आप जो है नोट्स के साथ अपनी स्टडी करें, क्योंकि जब आप नोट्स बनाएंगे, अभी तो आपके पास टाइम है तो आप बना सकते हैं, लेकिन एग्जाम के टाइम के अंदर, एग्जाम के टाइम के अंदर मान लो, जैसे मान लो कल ही आपके एग्जाम है तो आपको और भी सब्जेक्ट रिवाइज करने हैं, फिर आपके पास इतना टाइम नहीं होगा कि आप बैठ के वीडियोस को देखो, ठीक है, क्योंकि लंबी लंबी वीडियो होती है, समझाने में काफ़ी टाइम लगता है, तो आप उन नोट्स से जल्दी जल्दी जो है आप रिवाइज कर सकते हैं। अगर कुछ कंफ्यूजन है तो please ask me, do ask me in comment box, definitely I will give reply और आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करूंगा। Thank you दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो सेशन को कंप्लीट देखा है, और प्लीज़ do subscribe, क्योंकि आपका एक एक सब्सक्रिप्शन और एक एक कमेंट, एक एक share definitely it motivates me. Okay, thank you दोस्तों इस वीडियो सेशन को देखने के लिए। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।